हमारा संविधान बड़ा साफ है। आर्टिकल 1.1 तो साफ कहता है India that is Bharat.
अंग्रेजी में प्रेसिडेंट ऑफ INDIA की जगह प्रेसिडेंट ऑफ भारत लिखा हुआ था। फिर कुछ और कागज़ भी आए,
मोहम्मद अली जिन्ना ने तो आपत्ति जताई कि हम्म। आप INDIA नाम कैसे दे सकते हैं भारत को, इंडस वैली तो हमारे यहाँ है। राजनाथ सिंह जी तब होम मिनिस्टर थे 2015 में, उस मिनिस्ट्री ने कहा था कि कोई, हमें कोई वजह नहीं लगती कि देश का नाम बदलने की जरूरत है।
आईआईटी, आईआईएम, इसरो, एम्स, ऐसी कोई संस्था नहीं छोड़ेगी। Indian army, Indian air force, Indian navy, आप कहाँ कहाँ बदलाव करेंगे? क्या ये इतना इजी है?
मणिपुर है, बेकारी है या महंगाई है, इस पर चुनाव होगा तो सरकार उस पर डिफेंसिव होगी।
Modi जी की सरकार जान गई है कि ये जो 2024 का चुनाव है ये कोई इतना आसान नहीं है। स्पेशल सेशन में भी जो मुझे खबर है BJP कुछ ऐसी बड़ी चीज करना चाहती है जिससे फिर से नैरेटिव उनके पक्ष में हो। ये देश जो है ना, ये इतने सालों पुराना है। ये डिबेट जो होते हैं हम उसे हल्के तरीके से INDIA वर्सेस भारत लेकर या कहें कि अंग्रेजों ने ये नाम हमें दे दिया दिया, ये गलत है। दुनिया हमें INDIA के नाम से जाने और हम भी बड़े गर्व से कह सकते हैं कि हम भारतीय भी हैं और हम इंडियन भी हैं।
नमस्ते, मैं Avichal Dubey News Tak की इस साप्ताहिक सभा में आपका इस्तकबाल करता हूं। इस सप्ताह जो सबसे ज़्यादा चर्चा रही है वो INDIA और भारत की रही है। वर्सेस में लगाना नहीं चाहूँगा क्योंकि वो वर्सेस जो है वो राजनीतिक जो गलियारों में उनको सूट कर रहा है। हम इस पर चर्चा कर रहे हैं कि आखिर देश के नाम बदलने की जो चर्चा है वो कहाँ तक सही और कहाँ तक पहुँचेगी, किसको फ़ायदा किसको नुकसान, इस सब पर चर्चा की जाएगी। हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार हैं Rajdeep Sardesai जी, वो मौजूद हैं। इसके साथ साथ Tak चैनल्स के मैनेजिंग एडिटर Milind Khandekar जी मौजूद हैं। सबसे पहले मिलिंद सर, मैं आपसे शुरुआत करूंगा कि जिस तरीके से राजनीतिक ढंग से इसको देखा जा रहा है वो किस तरफ जा रहा है? क्या ये NDA और INDIA अलायंस, मतलब INDIA अलायंस ये कह रहा है कि साहब हमारे डर की वजह से ये राजनीति शुरू की गई है कि देश का नाम बदलकर INDIA से भारत किया जाए?
नहीं, देखिए, देश का नाम INDIA और भारत दोनों हैं अगर आप संविधान से चले तो।
जी।
तो कोई नए देश का नाम बदला जा रहा ये नहीं है। देश का नाम क्या सिर्फ INDIA होना चाहिए या सिर्फ भारत होना चाहिए, ये इस बात की बहस है। और ये जो राजनीति हो रही है अविचल, ये तब से हो रही है जब से INDIA अलायंस बना है और तब से बार बार BJP की तरफ से INDIA में कोई ना कोई नुक्ताचीनी की जा रही है कि भाई मुजाहिदीन, इंडियन मुजाहिदीन हो गया या पीपल्स फ्रंट ऑफ INDIA की आतंकवादी गतिविधियों से जोड़ा जा रहा है।
हम्म। हम्म।
तो तरह तरह से INDIA के नाम पर हमला हो रहा है। अब ये जो नई बात आई है, ये आई है कि भाई क्या देश का नाम जो विशेष सत्र बुलाया गया है अठारह उन्नीस तारीख के बाद में, उस वक्त क्या ये देश का नाम बदलकर INDIA की जगह भारत किया जाएगा? इसका हमारे पास जवाब नहीं है। हमको सिर्फ एक झलकी मिली है, जबकि हमको कल जो जी ट्वेंटी को लेकर राष्ट्रपति ने एक जो उनका निमंत्रण पत्र था उसमें अंग्रेजी में प्रेसिडेंट ऑफ INDIA की जगह प्रेसिडेंट ऑफ भारत लिखा हुआ था।
हम्म।
फिर कुछ और कागज़ भी आए कि प्रधानमंत्री के भी जो दौरे हुए हैं दक्षिण अफ्रीका के या इंडोनेशिया के, वहाँ पर भी प्राइम मिनिस्टर ऑफ भारत लिखा गया है। तो अब ये इसका क्या आशय है ये मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन जितना मैंने पढ़ा है कि इसमें कोई इलीगल नहीं है कि भाई अगर भारत लिखा जाए या INDIA लिखा जाए। तो इससे लेकिन एक फ़ायदा ये हुआ है BJP को या सरकार को कि बहस वापस उस तरफ चली गई जिस तरफ सरकार चाहती थी। और ये मैंने पहले भी एक बार कहा था कि भाई पहले जैसे पिच जो है वो एक तरह से INDIA या विपक्ष तैयार कर रहा था, उस पर बैटिंग करने के लिए NDA को बुला रहा था। लेकिन पिछले पंद्रह दिन से खास करके जब से मुंबई की बैठक हुई है तब से पिच जो है वो BJP तैयार कर रही है।
हम्म।
जब मुंबई की बैठक हुई तब उन्होंने कहा जी one nation one election वाली खबर आ गई, हर आदमी इस पर ही बयान देने लग गया। और अब वो वाली बहस जब थम गई कि नहीं जी अभी तो तुरंत नहीं होने जा रहा है, दूसरी बात आई कि जी अब देश का नाम ही बदल दिया जाएगा, फिर Congress से लेके हर आदमी इस पर रिएक्ट कर रहा है। तो वापस एक तरह से खेल के जो नियम तय हो रहे हैं वो सरकार की तरफ से हो रहे हैं या BJP की तरफ से हो रहे हैं।
राजीव सर, सर ने जिक्र किया है पिच का, तो इस पर बात कर लेते हैं दरअसल कि क्या ये जो पिच है वो अब Modi सरकार की तरफ से तय की जा रही है या इस पर स्ट्रेट बैट जो है वो अभी INDIA चला सकता है, INDIA को फुल टॉस मिल सकता है, क्या है मतलब कि ये जो पूरे के पूरे मैदान की जो कहानी है वो हम आपसे जानना चाहेंगे।
देखिए, मिलिंद सर और मैं दोनों एक तरह से क्रिकेट के बड़े शौकीन हैं और वर्ल्ड कप का भी, वर्ल्ड कप भी आ रहा है जहां ये कहा जा रहा है कि पिचेस जो बनाए जाएंगे वो इस तरह से बनाए जाएंगे कि INDIA टूर्नामेंट जीत पाए। तो BJP का भी वही लगातार प्रयास है कि एक ऐसी पॉलिटिकल पिच बनाई जाए जिसमें BJP नैरेटिव सेट कर पाए। मैं इसे कहता हूं, अंग्रेजी में कहें तो weapons of mass distraction, destruction नहीं, इराक में वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन थे, यहां लोगों को भटकाने के लिए वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रैक्शन किए जाते हैं। रोज कोई नई डब्ल्यूएमडी आपके सामने आती है। आप क्रोनोलॉजी देखिए, पिछले गुरुवार को आ, गौतम अडानी इंडस्ट्रियलिस्ट पर कोई नए रेवलेशन, को, कोई नई बातें उठकर आती है और कुछ फॉरेन अखबारों में उसके बारे में बात होती है और कहा जाता है राहुल गांधी उस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। ये उसी दिन होता है जब विरोधी पक्ष की opposition INDIA मीट होती है और ये उसी दिन होता है जब चीन से ऐसी खबरें आती है कि उनके जो राष्ट्रपति है जी जिनपिंग वो जी ट्वेंटी के लिए नहीं आएंगे। तो ये तीन, तीनों खबरें जो हैं एक तरह से सरकार के आ, सरकार को नापसंद होने वाले ये तीन खबरें हैं। तो बीच में ये कहा जाता है एक स्पेशल सेशन ऑफ parliament होगा जिसमें one nation one election, इस देश में एक देश एक चुनाव का जो प्रपोजल है वो लोगों के सामने रखा जाया जाएगा। अगले दिन कमेटी का गठन होता है। अब उसके कुछ दिनों बाद जबकि ये कंफर्म होता है कि जी नहीं आ रहे हैं भारत, ये भी बात चल रही है कि विपक्ष अपने आप को एक तरह से जोरदार तरीके से स्पेशल सेशन के सामने कुछ मुद्दे रखना चाहते हैं। एक खबर आ जाती है कि देश का नाम एक तरह से क्या सरकार बदलने जा रही है। कैसे? एक इनविटेशन कार्ड आता है जिसपे लिखा जाता है रिपब्लिक ऑफ भारत। कुछ ऑफिशियल ऐसे डॉक्यूमेंट्स निकलते हैं जिसमें सरकार कहती है रिपब्लिक ऑफ भारत, जो प्रधानमंत्री आसियान जा रहे हैं, रिपब्लिक ऑफ भारत के प्रधानमंत्री जा रहे हैं। तो एक माहौल बनता है, क्या सरकार बदलने जा रही है। सरकार का कोई ऑफिशियल बयान नहीं आया, लेकिन अटकलें लगाई जाती है और इस बीच में यह कहा जाता है कि शायद INDIA की जगह भारत नाम होगा।
हम्म।
मैं इसे डिस्ट्रैक्शन इसलिए मानता हूं क्योंकि हमारा संविधान बड़ा साफ है। आर्टिकल 1.1 तो साफ कहता है India that is Bharat which will be a union of states. तो उसमें कोई ऐसी विवाद होने की कोई बात ही नहीं थी, लेकिन विवाद खड़ा किया जाता है ताकि इस पर चर्चा हो, लोगों की ध्यान का ध्यान भटके और एक बार फिर BJP कहे कि ये जो विरोधी पक्ष है ये तो कॉलोनियल जमाने के जिंदगी में रहते हैं, ये अंग्रेज के गुलाम हैं, हम वाकई देशभक्त हैं, हम वाकई भारत नाम चाहते हैं ताकि देशभक्ति का जो एक माहौल बनाना है उसे और आगे बढ़ाया जाए। तो ये अपनी पिच है। BJP चाहता है कि ये चुनाव देशभक्ति के पिच पर, पर, पर प्ले किया जाए और विरोधी पक्ष को देश विरोधी माना जाए। और विरोधी पक्ष चाहते हैं कि जो मुद्दे हैं जिसपे उनको लगता है सरकार कमजोर है, कीमतों के मुद्दे, महंगाई का मुद्दा हो, बेरोजगारी का मुद्दा हो, सूखे का मुद्दा हो, मणिपुर का मुद्दा हो, उस पिच पर खेला जाए। तो दो अलग-अलग पिच तैयार हो रहे हैं जिसमें जब ये भारत INDIA का विवाद उठता है तो वो एक ऐसे पिच पर होता है जहां BJP अपनी नेशनलिज्म, अपनी राष्ट्रभक्ति, देशभक्ति को जनता के सामने रख रही है। हालांकि आप जानते हैं ये एक ऐसा मुद्दा है जो देश को बांट भी सकता है। आप देखिए दक्षिण के कई नेता हैं कह रहे हैं कि हमें, हमें तो कंसल्ट भी नहीं किया गया है, कैसे आप नाम बदल सकते हैं। तो मुझे लगता है कोई नाम बदलने की आ, का प्रश्न नहीं उठता है। सरकार चाहती है कि जी ट्वेंटी के अवसर पर लोगों को कहा जाए कि देखिए ये भारत का एक मोमेंट है और उसको हम भारतीय संस्कृति को, सिविलाइजेशन को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। यह बड़ा वेपन ऑफ मास डिस्ट्रैक्शन है।
अनुच्छेद एक में लिखा हुआ है INDIA that is Bharat, और इसके साथ साथ जो उसमें जिक्र है उसमें लिखा है कि भारत जो संघों, भारत संघ जो राज्यों का एक समूह है।
आ, मैं आपसे जानना चाहता हूँ, मेरी उम्र के और भी साथी जानना चाहते हैं कि संविधान सभा में जब भारत का नाम रखा गया या उस नाम को लेकर जिक्र हुआ, आप दोनों ही बहुत अच्छे इसके जानकार हैं, उस समय हुआ क्या? दरअसल भारत का नाम जब रखने की बात आई, INDIA रखा गया, भारत रखा गया, दोनों ही नाम रखे गए, तो उस समय चर्चा क्या हुई थी?
बाबा साहब अंबेडकर ने ये जो आप जिस पहले अनुच्छेद की बात कर रहे हैं, एक तो ये समझ लीजिए कि हिंदी में संविधान की प्रति और अंग्रेजी में है, तो जो अंग्रेजी की प्रति है उसमें INDIA that is Bharat, ये सिर्फ पहली बार जब आ रहा है तभी वो लिख कर आ रहा है, उसके बाद में वो INDIA ही लिखा जाता है कि प्रेसिडेंट ऑफ INDIA या हर जगह INDIA ही लिखा गया है।
जी।
तो ये जब तब मांग उठी कि भाई नहीं INDIA के साथ में भारत भी होना चाहिए, तो ये बाबा साहब ने ये लाइन एक प्रस्तुत की। इसका विरोध भी हुआ, उसमें जो एच वी कामत का नाम आता है, उन्होंने ये कहा कि नहीं जी, जैसे आयरलैंड का जो संविधान है उसमें साफ-साफ लिखा गया है कि भाई स्टेट का नाम जो मतलब देश का नाम होगा वो आयर और अंग्रेजी ट्रांसलेशन होगा आयरलैंड। तो उनका प्रस्ताव ये था कि इसको रखा जाए भारत और अंग्रेजी ट्रांसलेशन लिखा जाए इसका अ, INDIA. लेकिन जो भी हमारे संविधान सभा थी, जो संविधान के निर्माता थे, उन्होंने अपने विजडम में ये तय किया कि नहीं हम इसको इसी तरह से प्रस्तुत करेंगे। और ये इसके पीछे की जो मंशा है मुझे लगता है जो रही होगी, वो जो राजदीप ने भी बात कही कि दक्षिण भारत के राज्य है, उनको कहीं ना कहीं ये लगता है कि भाई भारत, हालांकि ऐसा नहीं है कि दक्षिण भारत की भाषाओं में इसका भारत शब्द का उपयोग नहीं होता है, लेकिन कहीं ना कहीं वो एक कहीं इम्पोजिशन ना हो जाए या सबका साथ मतलब सबको एक तरह से इंक्लूड कर लिया जाए, तो इसलिए ये भूमिका रही कि भाई सिर्फ भारत ही नहीं, इसका नाम मतलब INDIA और भारत दोनों साथ साथ रहेंगे, ये सोच रही होगी। बाकी मुझे लगता है कि राजदीप ने तो लॉ की भी पढ़ाई की, वो हमको इस पर बेहतर बता सकते हैं।
नहीं देखिए, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में चार अलग अलग दिन पर इस पर बहस हुई थी और कई राय थी तब।
हम्म।
देखिए 1947 में देश का विभाजन हुआ और कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली उस पूरे माहौल, उस पूरे बैकग्राउंड में अपनी बहस कर रही थी। लोगों का डर था कि सबको साथ कैसे लेना है, ये बहुत बड़ी चुनौती थी। इसलिए ऐसी कोई चीज नहीं रखनी चाहिए जिससे कोई विवाद बढ़ पाए, किसी को लगे हम किसी पर कुछ थोप रहे हैं। यही वजह है ये कॉम्प्रोमाइज डॉक्यूमेंट थी। आपने सब पक्ष की बात सुनी और इसीलिए कहा INDIA that is Bharat. यानी आपको ये पता चल गया कि देखिए INDIA आप कह सकते हैं कॉलोनियल नाम है, ब्रिटिशों ने नाम दिया। इंटरेस्टिंग बात है, मोहम्मद अली जिन्ना ने तो आपत्ति जताई कि आप INDIA नाम कैसे दे सकते हैं भारत को, इंडस वैली तो हमारे यहाँ है।
हम्म।
ये तो पाकिस्तान ने तब विवाद भी खड़ा किया था, लेकिन हमने बड़ी सूझबूझ के, मुझे लगता है अंबेडकर और उस उस पूरे जनरेशन के लीडर्स बहुत दूर फारसाइटेड थे, दूरदृष्टि वाले ने, ने, नेता थे, उनको पता चला कि देखिए इस समय सबको साथ लेकर चलना है और इसीलिए INDIA नाम तो ले ही लेंगे, लेकिन उसके साथ भारत नाम भी होगा। और एक तरह से इसका आज आप कहीं किसी भी देश के इलाके में जाए, आप अपने आप को इंडियन कह सकते हैं, आप अपने आप को भारतीय कह सकते हैं। ये हमारी ताकत है, ये इसमें कोई विवाद करने, करने की कोई बात नहीं। बड़ी इंटरेस्टिंग बात मुझे लगी कि 2015 में ये सवाल पूछा गया था सुप्रीम कोर्ट में, किसी ने एक याचिका दायर की थी कि वो चाहते थे कि भारत का नाम बदलिए, INDIA का नाम बदल के भारत रखिए। तब सुप्रीम कोर्ट में होम मिनिस्ट्री की, इसी सरकार की होम मिनिस्ट्री, राजनाथ सिंह जी तब होम मिनिस्टर थे 2015 में, उस मिनिस्ट्री ने कहा था कि कोई, हमें कोई वजह नहीं लगती कि देश का नाम बदलने की जरूरत है। ये 2015 में इसी सरकार ने कहा है, Congress सरकार ने नहीं, भाजपा की सरकार ने 2015 में कोर्ट के सामने ये अपना बयान रखा था कि Supreme Court responding to public interest litigation, there is no change in circumstance, कोई भी बदलाव की जरूरत नहीं है for any change in article 1 of the constitution of India. यानी 8 साल में क्या बदल गया है? 2015 की स्थिति और आज की स्थिति में क्या इतना बड़ा अंतर आया है कि सडनली अचानक एक दिन आप उठ जाओ और कहने नहीं अब हमें INDIA शब्द से आपत्ति है, हम भारत शब्द रखेंगे। मुझे लगता है ये कंट्रोवर्सी खड़ी की गई है ताकि लोगों का ध्यान भटके, ताकि आप एक माहौल बना दे जिसमें मैंने कहा कि देशभक्ति यानी भारत, देश विरोधी यानी INDIA, खास करके क्योंकि विपक्ष ने ये नाम रखा है INDIA अलायंस। कहीं ना कहीं ये भी इस पूरे विवाद के पीछे है कि ये INDIA अलायंस जो है ये BJP को अच्छा नहीं लगा है कि ये विरोधी पक्ष ने ये नाम रख लिया है INDIA. तो ये सब मुझे लगता है एक तरह से राजनीतिक खेल चल रहा है जिसमें बेचारी जनता फंस गई है।
संविधान सभा में जिक्र हुए थे और उसके साथ साथ जो नाम है वो एक्सेप्टेंस में रहा और भारत सरकार ने भी 2015 में 16 में जिस तरीके की अपने कमेंट किए बड़े कूल तरीके से, काम तरीके से किए। लेकिन जब अब बात आ रही है तो इसमें जिक्र कर रहे हैं कि साहब आईआईटी, आईआईएम, इसरो, एम्स ऐसी कोई संस्था नहीं छोड़ेगी, Indian army, Indian air force, Indian navy, आप कहाँ कहाँ बदलाव करेंगे? क्या ये इतना ईजी है या फिर आ, क्या बोलचाल की भाषा में सडनली बस कह देना और हो जाएगा उतना ही है?
नहीं देखिए, इजी तो कुछ भी नहीं है, लेकिन मुझे एक बात ये लगती है कि अभी तक सरकार ने आधिकारिक रूप से, जैसे राजदीप ने भी बात कही, कि ना one nation one election वाली भी जब खबर आई थी तो पहले सरकार ने आधिकारिक रूप से कुछ नहीं कहा था, वो सिर्फ एक भटकाने का जो काम था वो दो चार दिन के लिए हो गया।
जी,
अभी भी हमारे हमने जो दिखाया कि भाई रिपब्लिक ऑफ भारत या प्राइम मिनिस्टर ऑफ भारत या प्रेसिडेंट ऑफ भारत, इसी तरह की बातें हमारे सामने आई हैं। सरकार ने अभी भी आधिकारिक रूप से कुछ कहा नहीं है। और दूसरी बात यह है कि सरकार अगर भारत शब्द का इस्तेमाल करना चाहती है तो जो मैंने समझा और पढ़ा है उसमें कोई भी गैरकानूनी बात नहीं है। मतलब वो संविधान के अनुरूप नहीं है लेकिन असंवैधानिक नहीं है, बहुत ही मतलब लीगल टर्म्स में बहुत बारीक सी चीज़ है।
हम्म।
लेकिन सरकार चाहेगी तो भारत का इस्तेमाल करने से कोई रोक नहीं सकता है उसको। जो सवाल आपने पूछा है कि भाई जो आईआईटी का नाम बदलना पड़ेगा या दस तरह के नाम बदलने पड़ेंगे, तो वो तो बात की बात होगी ना।
हम्म।
पहले तो सरकार ने अभी तक कोई प्रस्ताव दिया नहीं है। और जो हमने पहले देखा कि भाई मुंबई का नाम बदल गया लेकिन Bombay high court Bombay high court ही रहा, ठीक है, या मद्रास हाई कोर्ट ही अभी भी बदला नहीं है उसका नाम।
हम्म।
तो ये कोई ऐसा ज़रूरी नहीं है कि भाई अगर आपने देश का नाम बदल दिया तो आपको बाकी संस्थाओं का भी नाम बदलना पड़ेगा, ये लाजमी है, ये बात सही है। लेकिन हमने मतलब ऐसी भी मिसालें देखी है। पर ये तो जो बात हो रही है ना, मैंने कहा ना, जो बहस जो राजदीप ने भी कहा कि डिफ्लेक्शन वाली बात है कि हम अब नामों की गिनती करने लग गए कि एक शहर के बदलने में 300 करोड़ का खर्चा आता है, जब नाम बदला जाता तो इतने हज़ार करोड़ का खर्चा देश में आएगा। तो पिच जो है वो वापस जहाँ देशभक्ति वाली आ गई है और वो सारी बहस उस पर चली गई कि भाई ये हो पाएगा वो हो पाएगा। मुझे अभी भी लगता है कि हमको इंतज़ार करना चाहिए कि जो स्पेशल सेशन है उसका एजेंडा क्या है, वो जब सामने आएगा तभी हम ये सब टिप्पणी कर पाएंगे।
जी राजीव सर, मैं इस पर एक बात पूछना चाहता हूँ। आपने कहा कि डिफ्लेक्शन की राजनीति है, तमाम चीज़ें हैं, लेकिन क्या ये राजनीति उतनी मजबूत Modi सरकार कर पाई कि 2014 और 2019 के चुनाव उन्होंने एक तरफा कर दिए? क्या ये एक इतना बड़ा मास्टर स्ट्रोक हो सकता है कि वो इस चुनाव को, 2024 के चुनाव को एक तरफा बना दें केवल इसी बहस से?
बिल्कुल नहीं। देखिए, INDIA का नाम, देश का नाम INDIA होना चाहिए या भारत, इस पर तो आप चुनाव नहीं लड़ सकते। लेकिन आप ये कर सकते हैं कि देश का नाम गौरव किया है Modi जी की सरकार ने। ये प्रयास लगातार सरकार कर रही है। फिर आप चंद्रयान लीजिए, आप वैक्सीन प्रोग्राम लीजिए, अब आप जी ट्वेंटी लीजिए, हर चीज में सरकार एक माहौल बनाना चाहती है कि Modi जी की सरकार जो है उन्होंने भारत को एक ऊंचे स्तर पर विश्व में एक तरह से विश्व गुरु बनाया है। जो ये बार बार बात कही जा रही है, विश्व गुरु की तरह भारत का, का एक भारत को देखा जा रहा है। ये BJP अपने समर्थकों के द्वारा ये प्रयास लगातार कर रही है कि लोगों तक ये बात पहुँचे कि भारत की जो इमेज है वो बहुत बड़ी है। और प्रधानमंत्री ने भी बड़ा इंटरेस्टिंग था अपने पीटीआई के जो इंटरव्यू में कहा कि ये सब कुछ हो रहा है कि देश प्रगति कर रहा है क्योंकि एक स्थिर सरकार है, एक मजबूत सरकार है। तो वो मुझे लगता है वो नैरेटिव जो है, जो 2014 और 19 में भी कुछ हद तक देखा गया। 2014 में था कि अच्छे दिन लाएँगे, 2019 में क्या हुआ कि बाला पुलवामा और बालाकोट के बाद पूरा माहौल बदल गया और कहा गया कि देखिए देश को एक तरह से रक्षा की है Modi जी की सरकार ने, पाकिस्तान को उन्होंने मुँह तोड़ जवाब दिया, तो माहौल बिल्कुल एक तरह से बदल गया। अब आप एक पॉजिटिव नेशनलिज्म दिखाना चाहते हैं कि देखिए चंद्रयान पर हमारे वैज्ञानिकों ने कमाल कर दिया, चंद्रयान चाँद पर हम पहुँच गए, अब सूर्य की तरफ जा रहे हैं, अब आप देखिए जी ट्वेंटी में दुनिया भारत की तरफ के पास आ रही है। ये आप नहीं कहेंगे कि ये ये प्रेसिडेंसी आपको रोटेशन में मिली है, ये आप नहीं कहेंगे कि चंद्रयान का तो प्रोग्राम पहले से ही 2014 से भी शुरू हुआ है, लेकिन क्रेडिट लेने की जरूर कोई भी नेता होता है क्रेडिट लेगा। Modi जी और उनकी सरकार का प्रयास रहा है कि अपने पर्सनालिटी को, अपने जो भी देश की उपलब्धियाँ हैं उसको राष्ट्रभक्ति, देशभक्ति से जोड़ा जाए। INDIA नंबर वन, या अब कहिए भारत नंबर वन, या made in India, make in India को भी आप मेक इन भारत शायद कहना पड़ेगा। लेकिन एक माहौल बनाने की कोशिश है चुनाव के पहले कि हमारी पार्टी जो है वाकई देश को आगे बढ़ाना चाहती है, देशभक्त पार्टी है, और ये जो विरोधी हैं ये देश को कमजोर करना चाहते हैं। तो ये नैरेटिव जरूर रहेगा जिसमें INDIA वर्सेस भारत एक छोटा सब टेक्स्ट या सब प्लॉट हो सकता है।
लेकिन हम जब से देख रहे हैं चर्चा शुरू हुई है तो उसमें लगातार जो INDIA अलायंस के नेता हैं वो कह रहे हैं कि साहब देखो डर गए हैं। 18 जुलाई को हमने बंगलुरु में मीटिंग करी और उसमें जब नाम दिया यूपीए का अस्तित्व खत्म करके INDIA दिया, सबसे आप देखिए लगातार कुछ ना कुछ आ रहा है और आज इस स्तर पर आ गए हैं कि आप एक नाम को हटाना चाहते हैं। क्या ये जनता को कन्विंस कर पाएँगे INDIA अलायंस के नेता के साहब की आ, हमारी वजह से नाम बदलने की ये चर्चा शुरू कर दी और वो बदल भी सकते हैं?
नहीं देखिए, मुझे लगता नहीं है कि ये जो जनता, मतलब भले ही राजनीतिक रूप से अगर वो बात सही भी है कि भाई मान लीजिए इनके दबाव में उन्होंने बदल दिया या बदलने का प्रस्ताव, मैंने तो अभी भी कहा कह रहा हूँ कि अभी तक कोई प्रस्ताव नहीं आया है, लेकिन मान लीजिए ये अगर ये जैसा दावा कर रहे कि हमारे डर से भी कर दिया, लेकिन जनता के बीच में या वोट से इसका INDIA को कोई फ़ायदा होगा ऐसा मुझे लगता नहीं है।
हम्म। जी बिल्कुल।
अगर इसका फ़ायदा होना है तो वो जो है NDA को होगा या BJP को होगा।
हम्म।
और जो राजदीप ने बात कही, देखिए हमेशा जो 2019 का भी चुनाव, जो बालाकोट की बार बार चूंकि चर्चा होती है, जब भी मैच या चुनाव देशभक्ति के पिच पे खेला जाएगा, एडवांटेज जो है BJP को होगा। जब से नाम INDIA दिया तो इन्होंने भी कोशिश की कि हम भी थोड़ा उस पर पिच पर रन चुरा लेते हैं जो INDIA अलायंस ने। तो इन्होंने जो धक्का लगाया, पहले इसको आतंकवाद से जोड़ा गया, अब जो है बोला कि भाई नहीं INDIA नहीं, हम तो भारत ही है, INDIA तो जो है मतलब कॉलोनियल नाम है या अंग्रेज़ों ने नाम दिया हुआ है। तो कुल मिला के प्रयास यही है कि देशभक्ति के पिच पर ही चुनाव हो, क्योंकि जैसे राजदीप कहते हैं भाई मणिपुर है, बेकारी है या महंगाई है, इस पर चुनाव होगा तो सरकार उस पर डिफेंसिव होगी।
हम्म।
तो सरकार का प्रयास यही होगा कि बातें उस पिच पर चली जाए जो देशभक्ति का हो। और दूसरा मुझे लगता है कि जो 2019 में देखा था Congress का ओवर रिलायंस था राफेल पे, मतलब एक ही मुद्दे पर, तो उसको भी जवाब दे दिया था कि जब उन्होंने कहा भाई चौकीदार ही चोर है, तो उन्होंने कहा मैं ही चौकीदार, और वही जो जनता के बीच में जो है वो मैसेज वो नहीं गया कि चौकीदार चोर है, मैसेज या वोट इस बात पे चढ़ा कि भाई मैं भी चौकीदार, सब लोग चौकीदार बन गए।
हम्म।
तो मुझे लगता है कि जो भी विपक्ष कर रहा है, अगर वो BJP चाहेगी कि वो एक ही मुद्दे पे अटक जाए, चाहे वो अडानी का हो चाहे वो INDIA का हो, ये BJP के लिए हित में है, क्योंकि फिर वो उसके पास जवाब देने के लिए उस मुद्दे का तोड़ है। जैसे मान लीजिए अगर INDIA से ही डर गए हैं तो उन्होंने भारत को पेश कर दिया है, तो आप डिफेंसिव पर सरकार नहीं, एक्चुअली इसका जवाब देना जो है, चुनना किसी एक को, खास करके उत्तर भारत के परिप्रेक्ष्य में, ये विपक्ष के लिए भारी पड़ेगा।
राजदीप सर, जयराम रमेश ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करी और उन्होंने तमाम बातों को गिनाया। उन्होंने कहा कि सोनिया गांधी ने एक चिट्ठी लिखी और कहा कि साहब एजेंडा बताइए, 18 से 22 तारीख के बीच में आप क्या करने जा रहे हैं। ये बहुत कम होता है कि विशेष सत्र बुलाया गया हो और एजेंडा ना बताए। इसके साथ साथ उन्होंने जब पत्रकारों के सवाल लिए तो उन्होंने कहा कि देखिए, मुझे साफ तौर पर नजर आता है कि प्रधानमंत्री पैनिक मोड में है, उनके अंदर घबराहट दिख रही है। उन्होंने इन शब्दों का इस्तेमाल किया और बाकायदा ये कहा कि जो चाणक्य नीति, कोट अनकोट, उन्होंने कहा कि जो चाणक्य नीति बराबर बताई जाती है वो सब फेल होती जा रही है, क्योंकि अलायंस जो है वो मजबूत है और बराबर ये दिख रहा है कि उसमें कहीं तोड़फोड़ नहीं हो रही है, वो लगातार चले जा रहा है।
मुझे लगता है कभी-कभी विपक्ष जो है, विरोधी पक्ष जो है, वो Modi जी को अंडर एस्टिमेट बहुत करता है। Modi जी कोई मुझे नहीं दिख रहे हैं इस समय, कोई डेस्परेशन नहीं दिख रही है। Modi जी या BJP अब एक तरह से टेस्ट कर रही है, ये सब ट्रायल बलून है, टेस्ट कर रही है कि कौन सा मुद्दा चलेगा। उन्होंने कुछ महीनों पहले यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात की, फिर अब one election, one nation one election पर आए हैं, अब INDIA वर्सेस भारत, ये लगातार ट्रायल बलून एक तरह से नैरेटिव बदलने के लिए कोशिश कर रहे हैं। इसमें मैं डेस्परेशन नहीं देख रहा हूं, जितना मैं देख रहा हूं कि ये सरकार, Modi जी की सरकार जान गई है कि ये जो 2024 का चुनाव है ये कोई इतना आसान नहीं है कि केवल हम कह दें कि देखिए Modi जी के नेतृत्व में एक बार हैट्रिक तुरंत वो तो मिलना ही है, ये डन डील है। Modi जी और अमित शाह कोई भी चुनाव को डन डील नहीं समझते। हालाँकि मीडिया में कई उनके समर्थक समझेंगे कि हाँ नहीं नहीं, वो तो चुनाव तो जीतना ही है, लेकिन ये लगातार एक प्रयास है जिसमें नैरेटिव कैसे बदला जाए। स्पेशल सेशन में भी जो मुझे खबर है, BJP कुछ ऐसी बड़ी चीज करना चाहती है जिससे फिर से नैरेटिव उनके पक्ष में हो। वो क्या होगा ये क्लियर नहीं है, लेकिन हम जानते हैं कि Modi जी सरप्राइज एलिमेंट लेके आने में उनको अच्छा लगता है कि विरोधी पक्ष को ये नहीं पता चले, उनके खुद के मंत्रियों को नहीं पता है। आज जयराम रमेश कह रहे हैं या सोनिया गांधी कह रही हैं कि देखिए आप बताइए कि ये स्पेशल सेशन का एजेंडा क्या है। मैंने तो दो तीन बड़े मंत्रियों से बात की, उनको भी नहीं मालूम है। तो Modi जी सरप्राइज एलिमेंट लेके आते हैं और उससे उनको लगता है कि वो बाजी अपनी तरफ करेंगे। तो मैं डेस्परेशन नहीं देखता हूँ इसमें, रणनीति, इसमें चाल कहिए, इसमें किस तरह की रण, किस तरह उस रणनीति को लोगों के सामने लाया जाए, इस पर Modi जी ध्यान देते हैं ताकि सही समय पर वो कुछ अचानक कर दे और अपने विरोधियों को डिफेंसिव पर ले आए। अब तो मुझे डेस्परेशन कम, लेकिन एक, एक और घबराहट भी नजर नहीं आती, डेस्परेशन नहीं नजर आता, घबराहट नहीं नजर आती, लेकिन ये जरूर है कि Modi जी जानते हैं कि मैं इस विरोधी INDIA अलायंस को आ, आ, बिल्कुल नजरअंदाज नहीं कर सकता। इनमें ताकत है क्योंकि इनकी जो गणित है, इतने पार्टियाँ जब एक साथ आती है तो गणित तो होगी उनकी, उस गणित को कैसे बिगाड़ा जाए, उनकी केमिस्ट्री को कैसे बिगाड़ा जाए, ये मुझे लगता है Modi जी और अमित शाह जी सोच रहे हैं। मैं ट्वेंटी ट्वेंटी फोर को कभी भी वन साइडेड नहीं कहूँगा, मैं अभी भी कहूँगा एडवांटेज Modi जी है, लेकिन वो ऐसे नेता हैं जो अपने विरोधियों को कभी टेक फॉर ग्रांटेड नहीं करेंगे कि ये जीतना ही है किसी भी, कि हम तो, हम तो चुनाव जीत ही गए हैं। उनको डर है कहीं, डर नहीं वर्ड करूँगा, लेकिन उनको वो इस बात को जानते हैं कि ये अलायंस जो है, इसे, इसके सामने जो टक्कर होगी वो 2019 या 14 जैसे इतनी आसान इस समय नजर नहीं आती।
मैं सर आपसे बस फाइनल कमेंट लूँगा, क्योंकि मुझे अच्छे से ध्यान आ गया जब राजदीप सर ने डन डील के बारे में कहा तो आपने कहा था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi और अमित शाह जिस तरह की मेहनत करते हैं उसमें वो डन डील आखिरी दिन तक नहीं मानते हैं।
नहीं तो यही बात है, देखिए डन डील वो छोटा चुनाव हो, अगर कोई नगर पालिका का हो या लोकसभा का हो, विधानसभा का हो, हर चुनाव को उतनी ही मेहनत से, उतनी ही शिद्दत से Modi जी लड़ते आए हैं।
जो मुझे ये लगता है कि वो घबराहट नहीं है, ये रणनीति है। और जो तीन या चार विषय अगर आप पिछले दो महीने में जब से INDIA अलायंस बना है, तो रणनीति क्या है कि अगर ये 400 सीटों पर एक उम्मीदवार देने की कोशिश कर रहे हैं या 400 से ज़्यादा सीटों पर, तो NDA या BJP का प्रयास ये है कि ये दिखाया जाए कि ये एक नहीं है। तो आप बार बार ऐसे कोई मुद्दे ले आते हैं जिसके इनका बंटवारा या इनके बीच में मतभेद सामने आ जाएंगे। उदाहरण लीजिए यूनिफॉर्म सिविल कोड, उस समय Congress ने बड़ी होशियारी से ये कह दिया कि भाई जब वो ड्राफ्ट आएगा तब हम देखेंगे, लेकिन फिर भी अलग अलग बयान आने लग गए थे। अब जब one nation one election की बात आई तब भी सब लोग अलग अलग सुर में वापस बोलने लग गए। या जैसे उदयनिधि का जो बयान था डीएमके के सनातन धर्म के बारे में, उसको लेकर वापस उसको काफ़ी उछाला गया BJP की तरफ से। इससे भी मतभेद जो है, तो जो ये राजदीप ने कहा ना कि गणित बिगाड़ने के लिए या केमिस्ट्री तोड़ने के लिए, अब वापस जब आप भारत और INDIA की बात करेंगे तो शिवसेना जैसी पार्टी के लिए भारत कहना ज़्यादा अनुकूल होगा बजाय कि वो INDIA कहे। तो ये जो या इवन समाजवादी पार्टी का जहाँ तक अगर आप देखेंगे, अगर आपको याद होगा 2004 में तो मुलायम सिंह यादव ने विधानसभा में प्रस्ताव पेश किया था कि भारत that is India नाम रखा जाए संविधान में, उत्तर प्रदेश की विधानसभा में भी ये प्रस्ताव पारित हुआ था और इंटरेस्टिंगली तब विरोध BJP ने इसका विरोध किया था। पर कहने का आशय ये रणनीति ये है कि ये जो गणित बन रहा है उसकी केमिस्ट्री को कैसे बिगाड़ा जाए, इसलिए इस तरह के जो ट्रायल बलून शब्द का इस्तेमाल किया राजदीप ने, वो किया जा रहा है।
मैं देवदत्त पटनायक की किताबों को काफी पढ़ता हूँ, उनका ट्वीट मुझे बड़ा, कल बड़ा अच्छा लगा। उन्होंने कहा देखिए जो शिक्षित है उनके लिए है ये कि 4500 साल पहले भारत को मेलुहा नाम से जाना जाना जाता था। 2500 साल पहले हिंद, एक पर्शियन एम्परर डरायस ने ये नाम हिंद दिया था। 2300 साल पहले INDIA ये नाम एक ग्रीक नाम मेगास्थनीज ने दिया था। देखिए अंग्रेजों के पहले दो हज़ार तेरह, दो, दो हजार तीन सौ साल पहले, 2200 साल पहले जम्बू द्वीप अशोका ने नाम दिया था। 2100 साल पहले भारतवर्ष एक जैन राजा खरवेला ने दिया था। तो ये देश का इतिहास है। हम लोग क्या करते हैं ना, हर चीज को बड़े आसानी से साउंड बाइट में INDIA वर्सेस भारत मानते हैं। 2000 साल पहले आर्य देश कहा गया था, ये उत्तर भारत को खासकर। तो ये ये देश जो है ना, ये इतने सालों पुराना है। ये डिबेट जो होते हैं हम उसे हल्के तरीके से INDIA वर्सेस भारत लेकर या कहें कि अंग्रेजों ने ये नाम हमें दे दिया दिया ये गलत है। अब आप देखिए प्रधानमंत्री इंडोनेशिया गए हैं, ये नाम इंडोनेशिया कहाँ से आया है? इंडोस जो है INDIA से आया है, जो ग्रीक वर्ड यानी जो ग्रीक लोगों ने दिया था। और उस लेटर पर क्या कहा गया है? प्रधानमंत्री गए हैं, प्रधानमंत्री, प्राइम मिनिस्टर ऑफ भारत, लेकिन कहाँ जा रहे हैं? आसियान इंडिया समिट के लिए। तो ASEAN India summit, Republic of Bharat. अरे दोनों को रहने दीजिए, ये हमारे देश की ताकत है। दुनिया हमें इंडिया के नाम से जाने और हम भी बड़े गर्व से कह सकते हैं कि हम भारतीय भी हैं और हम इंडियन भी हैं। ये हम इस देश के सामने और बहुत बड़े विवाद है, तो जितना जितने जल्दी हम उन असली प्रश्नों पर ध्यान दें, मुझे लगता है देश की भलाई उसी में है।
इस पर एक फाइनल कमेंट मैं करना चाहूँगा, क्योंकि घरों में इसकी बड़ी चर्चा हो रही है और मेरी जो बड़ी बहन है वो इतिहास और संस्कृत की अच्छी जानकार हैं, तो मैंने जब उनसे इस बारे में बात करी तो उन्होंने कहा कि देखो एक बात है कि जब हम भारत का जिक्र करते हैं तो इसका सबसे ज़्यादा जिक्र इस बात को होता है कि जो आज भारत नाम है वो अभिज्ञान शाकुंतलम में जो दुष्यंत और शकुंतला के पुत्र भरत, उनके नाम पर पड़ा है। लेकिन उन्होंने इसके साथ एक बात को जोड़ दिया, उन्होंने कहा कि वो एक बड़ा बहुत ही बेहतरीन नाटक रहा है और उसका जो जिक्र है वो महाभारत से निकलता है, और महाभारत में जब भारत शब्द का इस्तेमाल किया जाता है तो वो भारत कहाँ से आया, ये एक बड़ा कंफ्यूजन था। उन्होंने कहा वो महासमर था, उसको महाभारत बना दिया गया। तो भारत शब्द का भी बहुत बड़ा कंफ्यूजन है, उसका कंफ्यूजन विश्वामित्र से मेनका तक आता है और तमाम ऐसी चीजें हैं जिसको लेकर अभी तक बहस बनी हुई है। भारत शब्द को लेकर भी बहस बनी हुई है, लेकिन अब जो बहस है उसमें कहीं ना कहीं स्विंग आ गया है क्योंकि वो राजनीति के तहत है। सर, आज आप इस साप्ताहिक सभा में जुड़े, बहुत ही शानदार साप्ताहिक सभा रही, उसमें बहुत सारी बातें हुई, तो राजदीप सर आपका खूब खूब शुक्रिया, आपने बेशकीमती समय दिया और सर आपने इस चर्चा को बड़े तरीके से, बड़े और करीने से हमें समझाया। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।